भोजपुरी इंडस्ट्री में अक्सर कोई ना कोई विवाद चलता रहता है। अभी सोशल मीडिया पर एक विवाद पिछले कई दिनों से चल रहा है। यह विवाद एक मामूली सा विवाद था जो कि धीरे धीरे बढ़ता गया और अब जाकर जातिवाद पर उतर आया। इस विवाद रूपी आग में अपने गानों से घी डालने का काम कर रहे हैं भोजपुरी इंडस्ट्री के टुटपुंजिया कलाकार। इस विवाद की शुरुआत कुछ ऐसे हुई थी कि अभिनेत्री डिम्पल सिंह आरा के स्टेज शो में khesari lal yadav के किसी गाने पर नाचने से मना कर देती हैं और किसी बात पर कहती हैं कि जब बबुआने के रात चलल बा, अब बबुआने के रात चली। इतना ही नहीं, डिम्पल सिंह ने अपने सोशल मीडिया पर pawan singh के किसी गाने का रील बनाकर डाला था और कैप्शन में लिखा था कि सही बात जाहिल का जाने। बस विवाद यहीं से शुरू हो जाता है। pawan singh की करीबी अभिनेत्री डिम्पल सिंह का khesari lal yadav के गाने पर डांस करने से मना करना भोजपुरी इंडस्ट्री के अहिरान स्टार उस tuntun Yadav को यह बात रास नहीं आई और उनके स्वाभिमान को ठेस पहुंच जाता है। इसके बाद उन्होंने अभिनेत्री डिम्पल सिंह को टारगेट करके गाना गाया, जिसमें बार बार कह रहे थे कि रात भर नचाई रे डिम्पलवा हई मरद रंगाबाज। डिम्पल सिंह के इन सारी हरकतों को कहीं ना कहीं khesari lal yadav से रिलेट करके देखा गया और खेसारी लाल के समर्थन में डिम्पल सिंह को टारगेट करके गाना गाया गया। इसके बाद विवाद यहीं से जोर पकड़ लिया और बढ़ता चला गया, फिर बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया और अब इतना बढ़ गया है कि लोग एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए एक दूसरे की माँ बहन को भद्दी से भद्दी गालियां देने लगे हैं। कोई किसी की बहन को वेश्या बता रहा है तो कोई नचनिया बोल बोल कर रात भर नचा रहा है, तो कोई किसी की बहन को छिनार तक बोल दे रहा है। खैर, हम आपको आगे की वीडियो में बताएंगे कि एक फुंसी जैसा छोटा सा मामूली विवाद धीरे धीरे बढ़कर इतना बड़ा घाव कैसे बन गया जिसका इलाज किसी भी डॉक्टर के पास नहीं है। उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Jhamajham Bhojpuri. भोजपुरी के अभिनेत्री डिम्पल सिंह ने कभी सोचा भी नहीं होगा कि उनका खेसारी के गाने पर डांस करने से मना करना इतना महंगा पड़ जाएगा और पूरे Yadav समाज का ईगो ऐसे हर्ट हो जाएगा कि पूरे समाज की बेटी बहनों को सरेआम गरियाया जाएगा। किसी भी समाज की काजल नाम की सारी लड़कियों की छाती में पिस्टल सटा सटा के उनको रात भर नचा नचा कर खुद को रंगबाज बताया जाएगा। डिम्पल अगर जानती कि मेरे रील के कैप्शन में इतना लिख देने मात्र से Yadav समाज के मर्दों का दो कौड़ी का ईगो ऐसे हर्ट होकर छितरा जाएगा कि उनका गाने का विरोध करने पर विरोध में माँ बहन को जमकर गाली दिया जाएगा, तो डिम्पल शायद ऐसा कभी नहीं करती। खैर, अब आते हैं उन गानों के ऊपर जो सिर्फ इस बात पर गाए जा रहे हैं कि डिम्पल सिंह ने आखिर khesari lal yadav के गाने पर डांस करने से मना क्यों कर दिया। मतलब इनकी माने तो इनको डिम्पल सिंह को जबरदस्ती khesari lal yadav के गाने पर नचवाना था और यदि आप इनकी बात का विरोध करते हैं तो ये अपने गाने में आपको गंदी गंदी और अश्लील अश्लील बातों से संबोधित करेंगे।
मतलब इनको हर बार कहीं ना कहीं आपके साथ जबरदस्ती ही करना है। खैर, tuntun Yadav डिम्पल सिंह को टारगेट करके जो गाना लाते हैं उसके विरोध में magahiya jawan नाम के समर और गौतम सिंह tuntun Yadav के इस गाने का जमकर विरोध करते हैं और अपने वीडियो में समाज की बहन बेटियों का नाम लेकर गाना गाने के लिए बार बार मना करते हैं। बस फिर क्या था, यहाँ भी tuntun Yadav का फिर से दो कौड़िया में लीगो हट हो जाता है और इस बार डिम्पल सिंह को गौतम और samar singh की बहन बताकर खुद को उनका जीजा बता बताकर एक बार फिर टारगेट करके व्यंग्यात्मक गाना गाते हैं। उसके बाद फिर एक बार samar singh और गौतम सिंह एक वीडियो बनाते हैं और tuntun Yadav की मां बहन के बारे में अनाप शनाप बातें बोलते हैं। मामला तब भी शांत नहीं होता है और अब magahiya jawan को गरियाने वाले ऐसे कई टुटपुंजिया कलाकार उभर कर सामने आते हैं और सब अपने अपने गाने में अपनी अपनी जाति को ऊंचा दिखाकर दूसरों की मां बहन को दम भर गाली देते हैं। ऐसे ऐसे करके विवाद धीरे धीरे ईगो से शुरू होकर जातिवाद का रूप ले लेता है और बीच में अलग अलग समाज की सबकी मां बहन बेटियों को लपेट दिया जाता है। खैर, इन सब के बीच एक जूता छाप गायक मसूरिया मेल Yadav tuntun Yadav के फेवर में फटबसिया गले के साथ गाना लेकर आता है, जिसमें थंबनेल में लिखा है कि magahiya jawan रिलाई 2.0 और उसमें गाता है कि झगड़ा के तगड़ा बाजार भइल बिया, अहिरन के देवेला तैयार भइल बिया, गौतमवा तोर बहिनी छिनार भइल बिया, अरे बूढ़ावा जवान के जोगाड़ भइल बिया, वायरल यूपी बिहार में भइल बिया, गौतमवा के दीदी या छिनार भइल बिया, अरे समरा के दीदी या छिनार भइल बिया। इस गाने में देखिएगा तो मसूरिया मेल Yadav स्टूडियो में खड़ा होकर खूब हंस हंस कर, हाथ भांज भांज कर, दांत पीस पीस कर इस गनवा को गा रहा है और magahiya jawan की बहनों को खूब गरिया रहा है। वह सब तो ठीक है, हमको यह समझ में नहीं आता है कि इंडस्ट्री के किसी भी कलाकार को किसी भी कलाकार के किसी भी बात का यदि बुरा लगता है और उनका ईगो हर्ट हो जाता है तो एक दूसरों की बहनों पर या अपनी जाति या दूसरों की जाति पर गाना निकालकर एक दूसरे को नीचा दिखाने का यह कौन सा नया तरीका भोजपुरी इंडस्ट्री वालों ने ढूंढ निकाला है। आपको यदि सामने वाले की किसी बात का बुरा लग रहा है तो आप उस पर मानहानि भी लगा सकते हैं, या ना हो तो अपने स्वाभिमान से इतना प्यार करते हैं तो सामने बैठकर बातचीत कर लीजिए, मामला वहीं पर खत्म हो जाएगा। लेकिन नहीं, इन लोगों को तो भोजपुरी इंडस्ट्री में छीछा लेदर फैलाकर भोजपुरी इंडस्ट्री को कहीं का नहीं छोड़ना है और सबको अपने अपने गाने से ही बताना है कि हम लोग एक दूसरे की माँ बहन की बिल्कुल भी इज्जत नहीं करते हैं। उसका सबसे आसान तरीका इन लोगों ने बना रखा है कि जब मन तब उठिए और मामला चाहे कैसा भी हो, घूम फिर कर किसी न किसी की बहन बेटी को लपेट के जमकर गरिया दीजिए। खैर, आगे फिर देखना होगा कि अब magahiya jawan का मसूरिया मेल Yadav के इस गाने पर क्या रिएक्शन होता है और अब अपने गाने में अब किसकी बहन को गरियाया जाता है। बाकी फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, बाकी मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ, तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।